अब इन्पॉर्टेंट है आपके एक्जाम में चेंज मेथड आने के ज्यादा से ज्यादा चांसे से क्लियर है चलिए सर चेंज मेथड देखते है जिसका जो भी डाउट आए कमेंट कर दीजेगा सबसे पहले चेंज मेथड होता क्या है यह समझ ले चेंज मेथड क्या है मान लो एक कमपनी है that is XYZ लिबेटेड इसने मसीनिरी खरीदा सपोज करो एक लाक रुपए का एंड ही डिसाइडेड के भाई यह डेप्रीशेशन लगेगा 10 परसेंट SLM तो लास्ट के एंड में हर किसी के एंड में डिप्रीशेशन 10 अजार नाव कितने लगे बचे 90 हजार फिर से एंड में डिप्रीशेशन कितना लगेगा 10 हजार बचा कितने 80 हजार नाव कंपनी डिसाइड यार SLM नहीं लगाते हैं हम WDV लगाते हैं दो साल पहले जब ES6 में cover होता था तो बहुत जंजट था इसके अंदर हमें पीछे value से calculate करना होता तब बिल्कुल सिंपल हो चुका है यह अब इसके बाद हमारे पास मान लेते हैं हमने इस बार सोचा यार अब WDV लगाते हैं अब WDV का मतलब rate सेम नहीं रहेगा इसकी मर्जी है कुछ भी करें इसने बोले भाई WDV 15% से करेंगे तो यहीं से WDV चालू हो जाएगा end में क्या होगा हमारा depreciation अब 80,000 पे सीधा 15% चालू हो जाएगा 12,000 माइनस करोगे तो बचा 68,000 अब आगे to be continue क्या लगेगा हमारा WDV 15% तो इसी method को क्या बोला जाता है हमारा change method सुरू से कोई और method लग रहा था साल के बीच में यह किसी भी time हमने अपना method ही बदल दिया अब यह method आपका SLM से WDV भी हो सकता है WDV से SLM भी हो सकता है rate कुछ भी हो सकता है कम भी और जादा भी तो चलिए इस question के help से समझते है कहता है good luck limited purchase a machinery gen 17 1-1-2017 सर कितने का खरीदा 194 का और इस machinery पे spent कर दिया 6,000 तो machinery की कीमत हो गई total जाके 2,00,000 now edition machinery costing 1,00,000 purchase 1,00,000 जुलाई 19 1-7-2019 में एक और M2 खरीद लिया जिसके कीमत है 1,00,000 तब machinery purchase January 17 यानि इसकी बात कर रहा है has been auctioned for rupees 1,00,000 auction का मतलब भी होता है sale कर देना ठीक है निलाम कर देना तो आपने इस वाले machinery को बेच दिया सहाव इस वाले machinery को sold कर दिया कब बेच दिया आपने इस machinery को आपने इस machinery को कहता है purchase and 1 July 19 यानि सर 172,00,19 में इसको बेच दिया आपने और कितने का बेच दिया सर 1,00,000 ध्यान रखेगा इस बात को आगे जब करेंगे तो use होगा आपने सेम डेट एक machinery परचेस किया 1,00,000,000 का सेम डेट मतलब वाट एक साथ दो हजार 19 को machinery कितने का खरीद लिया हमने 1,00,000,000 याट इस यह होगे हमारा M3 तीन machinery हो गई depreciation was provided depreciation 10% original cost original cost कौन सा? SLM फिलाल अभी SLM लग रहा है 10% के हिसाब से no depreciation need to be charged in the year of sale of machinery जिस साल machinery को बेचेंगे उस साल depreciation लगाने की कोई जूरत नहीं है तो देखो मैंने 117 2019 में बेचा है तो जो भी 3 महने थे मैंने का जो भी depreciation लगेगा नहीं लगाना क्योंकि साल बेचा गया है आगे कहता है for the part of the year when machinery use however the company charge change method change कर रहा है WDV method में 15% from straight line method और ये change करना चाह रहा है 1-1-2-0-2-0-2 respectively so the machinery account 17 से लेके 20 तक कर रहा है ठीक है समझ में आए question एक वार मैं line depreciation charge वाला मैं पढ़ देता हूँ no depreciation need to be charge year of machinery year of sale of machinery part the year machinery was used जिस साल बेचोगे कई वार ऐसा भी बोल जा सकता है कि in the year machinery purchase full year depreciation should be charged मतलब अगर आपने ये खरीदा है July में तो आपको पूरे साल का लगाना होगा उस टेम पे ये बोल देगा ठीक है चलिए अब depreciation लगा लेके करके अब हमारा accounting year अब बताये कहीं पे क्या accounting year बताईए जल्दी से नहीं मार्च में खतम हो रहा है या दिसंबर में बताईए एन्वली 31st दिसंबर कहता है कि स्टेट लाइन अपियर एक एक दास शूदा मस्पी अकाउंट बारगा से शतरा और depreciation दिसंबर वाली बात कहां लिखी है यह रहा अगर ये लाइन नहीं कहता तो जो आपको येर है ना इससे समझना होता दो तरीके से येर बोलते हैं जा ऐसे बोलता है 2018-2019-2020-2021 अगर ऐसे देता है वो तो तो ये मार्च वाला है क्योंकि इसमें दो साल आ जाते है एक में अगर ऐसे देता है 17-20 तो इसमें 17 में 21 साल आ रहा है तो ये जनवरी वाला है ये ध्यान रखना है ठीक है ना हलाकि कोशन बोलेगा कई बार नहीं बोले तो एक्जाम में तो करना है कोशन हमें हाँ 2000 तो मैंने 19 क्यों लिया 17 एक जनवरी 2017 को मैंने आक्षन किया है एक मिनट डेट गलत ना हो जाए एक जुलाई को एडिशन कॉस्टिंग एक लाक रुपे परचेस मसेंडरी एक जुलाई 19 में हमने बेचा है ठीक है 31 बारा 17 में डेप्रिशेशन लगेगा अभी फिलहाल से देखिए एक मैंट अठारा 18 बचे कितने अब आ गया इस साल बेचने वाला एक एक दो हजार उन्निस और हमने बेच दिया एक जुलाई को एक साथ दो हजार उन्निस और कुश्टन साफ साफ कहता है जिस साल आप बेचोगे डेप्रिशेशन चार्ज तो नहीं करेंगे भाई डेप्रिशेशन इतने टाइम तक इसने भले ही इस्तमाल किया नहीं करेंगे क्योंकि कुश्टन कह रहा है कितने का बेच दिया ये बीस एक साथ हैगा ठीक है तो साथ हजार रुपे का क्या हो गया है यहां पर देखिए ठीक है आगे बढ़ जाए अब इस पर डेप्रिशेशन लगाएंगे 31, 12, 2017 को कितने महिने का सर छे महिने का या साथ महिने का जुलाई, अगस, सेप्टमबर, अक्टूबर, नॉवंबर, दिसंबर कितने महिने का छे महिने का तो अभी तो SLM ही चलेगा that is 5000, बचा कितने 95 एक एक दो हजार अठारा 31, 12, 2018 अभी भी SLM चलेगा 10,000 that is 85,000, एक एक दो हजार उन्नेंज से 31, 12, 2019, अभी भी SLM ही चलेगा that is आपका 75,000 एक एक दो हजार बीस अब इस साल बदल जाएगा 31, 12, 2020 अब SLM नहीं लगेगा 15% के हिसाब से WDV लगेगा 75,000 पे 15% 11,250 यहां गया 63,750 पहले बड़ा लफड़ा था इसके अंदर बहुत लफड़ा था पहले इसके अंदर हमें रिद्रोस्पेक्टिव एफेक्ट जाना पड़ता था चेंज मेथड का इंपेक्ट लिना पड़ता था लेकिन AS10 के अंदर यह सब खतम कर दिया गया बोला बही है जब से चेंज हुआ तब से लगाओ इस पे डेप्रिशेशन लगेगा 31,12,2019 6 महिने का देट इस 75,00 रुपए बचा कितने 1,42,500 1,1,2,020 अब 31,12,020 तो अब तो सीधा WDB ही लगना है 12,500 पे कितने परसेंट 20 15 21,375 1,2,1 1,2,5 पुरानी बुक जिन बच्चों के पास है यह कुशन होगा कई बार पेपर में आया हुआ है वहाँ पे solution देखोगे तो कुछ अलग मिल सकता है हो सकता है पुराने वाले तरीके से change करके करा हो क्योंकि यह changes आया हुआ है slaves के अंदर उसके according किया हुआ है पुरानी बुक जिन बच्चों के पास होगा उसके अंदर इसका करने का तरीका बिल्कुल अलग होगा तो दियान रखिएगा चलिए सबसे पहले लिखे ले balance कब लिखें एक एक सत्रा क्या लिखें टू बैंक कितने का खरीदा सहाव दो लाग 31 बारा को depreciation लगा दे depreciation बीस हजा अब हमें देखना M2 कब खरीदा इसी साल खरीदा है क्या बिल्कुल हाँ एक साथ सत्रा को ही खरीद लिए हमने M2 M2 लिखे देते हैं एक लाग इस पे भी depreciation लग गया कितने लगा 5 जा और ये ना examiner का सबसे ज़्यादा popular question है जो पूछा जाता है simple वाले बहुत rare पूछे जाते हैं ये सबसे popular रहता है उनका अब तो change revise वाला भी आ गया वो भी पूछते हैं balance cd 275 31 ठीक है अब आजाओ 1118 2 balance bd कितने रुपाएंगे 275 क्या M3 18 में खरीदा है चेक करो 19 में कुछ नहीं खरीदा M3 में तो sir very simple हमारा ये as a tease depreciation लग जाएगा कब लगेगा sir 31 12 पहले पे 20,000 तूसरे पे 10,000 cd निकार लेते हैं 275 275 आजाते हैं 30,000 माइनस करोगे तो 245 11,000 29 2 balance bd कितने रुपय आगे 245 अब तीसरा मसीन क्या खरीदा है बिलकुल 17,000 2 bank कितने का खरीदा है that is M3 है 150 का खरीद लिया अब depreciation की बात करते हैं तो 31,12 31,12 अब 3,3 depreciation क्या बेचा भी इसी साल है हमने बेचा भी है तो पहले हम बेचेंगे फिर depreciation लगेगा ठीक है तो सबसे पहले बेचा कब है हमने एक साथ 19 by bank से क्योंकि depreciation तो लगा नहीं इस पे sale कितने का और एक साथ को ही 19 में हमें हो गिया by profit and loss से loss कितने का 60,000 अब depreciation लगाएंगे 31,12 by अब 1 पे नहीं लगेगा अब 2 पे लगेगा सिर्फ 10,000 और 31,12 को ही by depreciation नमबर अब किस पे लगेगा 3 पे और 3 पे देखो पहले साल में कितना है 70 500 चलो 395 35 395 by balance cd 31,12 minus 160 minus 10,000 minus 75 27,500 अब ये डेट पे आगे हमारे पास 1,1 20 2 balance bd 217,500 अब 31,12 को depreciation लग जाएगा by depreciation नमबर 2 and by depreciation नमबर 3 अब 2 पे जो depreciation है that is 11,250 and 3 पे जो है that is 21,375 क्योंकि यहाँ पे क्या लग चुका है wd भी लग चुका है चलिए बस और तो है नहीं हमारे पास कोई machinery क्योंकि बिग गया है एक तो 217,500 217,500 by balance cd minus 11,250 minus 21,300 184 875 31,12 ठीक है तो यह था हमारा change method अब आपको लग रहा हुआ इसमें कुछ ज़्यादा है ही नहीं अगर आप basic basic question practice कर रखी आपने तो आपको feel होगा सर इसमें तो कुछ ऐसा है नहीं बस simple सर यह चीज है जहां method change हुआ वहाँ से rate change कर दो और normal question करते जाओ जैसे पहले profit and loss निकालते थे अब वैसे निकालेंगे मैं अगेन कहतू जो पुरानी book है वहाँ पे करने का तरीका बिलकुल अलग था इसका तो नई book वाले बच्चों को तो same दिखेगा लेकिन पुरानी book वाले बच्चे परिशान हो सकते हैं पुरानी बुक वाले बच्चे या कहीं से होता ने कई बार PDF आ जाता है पुराने फोटो इमेजेस तो वहाँ पर लोगे सर ऐसे करा है वो वह मैथड पुराना था अब मैथड चेंज हो चुका है अब करने करने को ठीक है पंद्रह सोला जैसे कि दिवाली के बाद जो कुछ सेशन जाता है उसके बाद तो रेग्लार क्लास हो जाएगी नुवंबर से लेके आपका पंद्रह नुवंबर के बाद रेग्लार क्लास मेरा however टार्गेट है कि भाई एक दिसम्बर को आपका स्लिवस खतब जो भी आपका 16 17 से एक्जाम हो रहा है एक हार्डली मेरा लास्ट टार्गेट है पांच दिसम्बर को लाइव में खतम कर देंगे रेगुलर क्लास लेके ठीक है चलिए अब देखो ये वाला मैथड होमवग में दे रहे हैं एक्जाम में आया हुआ है अब WDB से SLM इससे कोई मतलब भी नहीं है जैसे करना है करोगे आप ये वाला भी नेहीं करेंगे ये वाला भी होमवग में मैं लिखता जा रहा हूं होमवग में तो आप होमवग ट्राई जरूर करेंगे ठीक है ना नहीं तो फिर दिक्कत होगी depreciation sale of assets change method ये भी होमवग में है इसमें प्रोविजन फॉर डेप्रिशेशन अभी सिखाया है नहीं मैंने आपको टूटल कितने कुशन है इस चलो यह ज्यादा लंबा नहीं खिचेगा तीउजडे भी सुभे क्लास रहेगी तीउजडे कब सुभे क्लास रहेगी सुभे 9 बजे ही रखेंगे तीउजडे को रिजन तीउजडे सुभे 9 बजे एक मिट उस दिशेर है मैं अनॉस्बेंट डालूँगा अभी टूस्डे का कन फोर्म न ही है क्яा रहने वाला है मैं अनॉस्बेंट डाल तो कैसे रखेंगे बंडे का भी मैं अनॉस्बेंट डाल दूँगा पहले ही पता चलजाएगा कि कब रहेगी क्लास क्योंकि टिउजडेnik देशहर रहा है साम को रखनी सकते और सुभे का भी मेरा कुछ कंफर्म नहीं है तो उसके accordingly मैं चल रहा हूं ठीक है तो यह हम चेंज मेथट के तीन कोशन आज ही ट्राइ करोगे तो होगा अब स्टार्टिंग में चलते हैं सर क्या-क्या था कि अंदर कि और क्या क्या कर लिए टिक मार लेता है एक वार गयार वी बार वी वाले में हमें ज्यादा मैनत नहीं करी और नहीं करना ही चाहिए क्यों क्योंकि उसके according देखो पहले हमने यह वाला method कर लिए दोनों नंबर दो पर मैंने बोला तक क्या कराऊंगा मैं चेंज में तो आज हमने यह भी कर लिया जैसे ही चेंज में और इसके खतम होंगे मैं नंबर तीन पर आपको फिर चेप्टर टफ है अभी तक आप इसमें और इसमें देखो कि ऐसा कोई मेजर ऐसा बहुत बड़ी चीजे चेंज नहीं है और सिंपल चलता रहा है ऐसा ही आपका वह वाला चेंज चलेगा एक्जाम में पूछे जाने के चांसे इसके या इसके हैं इस बार